ठीक है बेटा, तो genetics and evolution chapter fifth जो है बेटा PRINCIPLESOFINHERITANCE, इसको अपन इसमें देखने वाले हैं। इसमें भी आपको पता है आ, कि मेंडल्स के जो लॉ वाली चीज़ें हैं बेटा, that comes under botany. आपका जो CHROMOSOMAL THEORY OF INHERITANCE है, इसको अपन कंटिन्यू करेंगे सिंगल लेक्चर में। ठीक है बेटा, तो जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है बेटा CHROMOSOMAL THEORY OF INHERITANCE, इसमें आपको पता है कि मेंडल की बात तो होगी, लेकिन आ, मेंडल ने अपनी जो बुक पब्लिश की थी, जो अपने चीज़ें थीसिस को पब्लिश किया था बेटा, कि 1865 में आ, इसने अपनी चीज़ों को पब्लिश किया था। ठीक है बेटा, लेकिन इसकी जितनी भी चीज़ें थी वो अनरिकॉग्नाइज रह गई, आपको पता है। ठीक है, इसकी जो डेथ हुई थी बेटा 1884 में हुई थी, एंड इसके 16 साल मरने के बाद, मतलब 1865 में इसने अपनी बुक पब्लिश की, इसके बाद 1884 में मर गया, इसका वर्क अनरिकॉग्नाइज रह गया टिल 1900। एंड इसके बाद आपको पता है बेटा तीन साइंटिस्ट थे, Hugo de Vries, Correns and Tschermak, in von Tschermak, इन तीनों ने मिलके बेटा इसका जो वर्क था इसको रीडिस्कवर किया था, एंड मेंडल को ही आज के डेट में बोला जाता है फादर ऑफ जेनेटिक्स। ठीक है बेटा, लेकिन इसके पहले आपको पता है कि इसका वर्क अनरिकॉग्नाइज क्यों रह गया, इसकी थोड़ी सी चीजें देख लेते हैं बेटा, क्या-क्या चीजें थी। देखिए, तो सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि उस टाइम पे उसने वाइडली पब्लिश नहीं किया था आ, बहुत सारी चीज़ों को। इस टाइम जैसा ज़माना नहीं है बेटा, उस टाइम पे चीज़ों को इंटरनेशनली जर्नल्स में पब्लिश करना पड़ता था, वो वो पब्लिश नहीं कर पाया। दूसरी जो चीज़ थी, वो मेंडल जो बोल रहा था बेटा, जीन को ही फैक्टर बोल रहा था, तो फैक्टर वाली चीज़ तो लोगों को जम नहीं पा रही थी। तीसरी बात, थर्डली जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी बेटा, कि उसने biology में मैथमेटिक्स को घुसाने की कोशिश किया था, जो कि सही था, लेकिन वहाँ के जो उसके कॉम्पिटिटर्स थे उनको ये लोगों को ये बात नहीं पची कि भैया ये तू मैथ्स वाली चीज़ें बायो में घुसा रहा है करके, एंड ये सारी चीज़ें। ठीक है बेटा, इसके लिए जो इसके अलावा एक और चीज़ थी कि उस टाइम पे डार्विन का बड़ा बोलबाला था कि ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, एंड इसकी वजह से लोग उसको जानने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे, चार्ल्स डार्विन जो बोलते हैं, जो कि अपन इवोल्यूशन में पढ़ेंगे बेटा थोड़ी देर में। ठीक है बेटा, कि कैसे उसने डार्विन फिंचेस को निकाला था, मतलब ढूंढ के निकाला था, कैसे इवोल्यूशन ऑफ मैन हुआ हुआ ओरिजिन ऑफ स्पीशीज हुई थी, ये सारी चीज़ें बताया था बेटा। ठीक है, लेकिन ये आ, उस मतलब एक बड़े साइंटिस्ट की वजह से इसके जो रियल वर्क था वो थोड़ा सा दब गया, लेकिन इसको भी बाद में रिकॉग्निशन मिली, लेकिन मरने के बाद मिली। ठीक है बेटा, चलिए इसके बाद आता है बेटा 19वीं शताब्दी में जैसी स्टार्ट हुई थी तो तीन साइंटिस्ट ने मेंडल के वर्क को रीडिस्कवर किया था। उनका नाम क्या था बेटा? Hugo de Vries, Correns and Tschermak. ठीक है, तो इन तीनों ने ही कहीं ना कहीं मेंडल के वर्क को एक, एक सही बोला उन्होंने कि हाँ नहीं, जो मेंडल बोलते थे उस टाइम, जो बोल के गए थे वो सही था करके, ठीक है बेटा। चलिए उसके बाद आपको पता है ये जो CHROMOSOMAL THEORY OF INHERITANCE है, ये इसको स्टडी एंड बहुत अच्छे से बताने वाले जो साइंटिस्ट थे बेटा 1902 में इन्होंने क्रोमोसोम्स को स्टेन करने की कोशिश किया था एंड जीन्स के बिहेवियर को, अ, ढूँढने की कोशिश किया। उन्होंने भी वही चीज़ बताई जो, उम, उस टाइम पे मेंडल ने बताया, बस उन्होंने बोला कि ये फैक्टर नहीं है, आप जो बोल रहे हो फैक्टर वो हमारे लिए जीन्स है, ठीक है बेटा। तो यही चीज़ बोला है। तो कभी आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि CHROMOSOMAL THEORY OF INHERITANCE किसने दिया, तो आप बोल सकते हो सुट्टन एंड बोवेरी ने दिया था, ओके। तो एक सिंपल मियोसिस की प्रोसेस दिखाई गई है बेटा कि कैसे मियोसिस 1 होगा, मियोसिस 1 से मियोसिस 2 होगा एंड 4 स्पर्म या 4 ओवम फॉर्म हो जाएँगे, ठीक है। तो स्पर्म की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे देख पा रहे हैं बेटा कि जो, अ, मियोसिस जो प्रोसेस है यहाँ पे हो रही है, ठीक है। तो ये पाया गया बेटा कि अगर आप क्रोमोसोम्स एंड जीन्स को, अ, कंपेयर करेंगे तो जीन्स आपको पता है क्रोमोसोम पे ही प्रेजेंट होता है बेटा, ये भी सेग्रीगेट होते हैं, ये भी सेग्रीगेट होते हैं, इंडिपेंडेंट पेयर सेग्रीगेट इंडिपेंडेंटली, तो ये भी होता है बेटा, क्योंकि, अ, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट चल रहा होता है, ठीक है। तो यही चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, कुछ भी इसमें से एक बार उसको देख लीजिए बस, ठीक है। अब यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या-क्या बनती है, जैसे पॉसिबिलिटी 1 बन रही है, जहाँ जैसे कि आपको देख पा रहे हैं बेटा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि पॉसिबिलिटी 1 ये है, ठीक है। ये जो ऑरेंज वाला है, ये ऑरेंज वाला ग्रीन वाले के साथ भी जा सकता है, ठीक है। इस वाले केस में वो ग्रीन वाले के साथ जा रहा है बेटा। एंड ये जो, अ, बड़ा क्रोमोसोम है, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि ये जो येलो क्रोमोसोम है, अ, ये ग्रीन आई के लिए है, एंड ये जो ऑरेंज क्रोमोसोम है, ऐसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ बेटा, ठीक है, ए, ये मदर की नोज के लिए है, ठीक है, ये मदर की नोज के लिए है एंड ये मदर की आईज के लिए है, ये फादर की आईज के लिए एंड फादर, फादर के नोज के लिए। तो हो सकता है कि आने वाले बच्चे में क्या हो कि फादर का ही नोज हो एंड फादर की ही नाक हो, या ये हो सकता है बेटा कि फादर का नोज, अ, सॉरी मदर का नोज हो एंड मदर की आईज हो, ये भी हो सकता है। लेकिन पॉसिबिलिटी 2 क्या है कि देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं बेटा कि ये ऑरेंज वाला जो है रेड वाले के साथ कंबाइन हो सकता है, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन अलग हो सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अब ये फादर की आँखें एंड मदर की नाक है, एंड इसमें क्या है, मदर के नाक एंड फादर की आँखें, तो अल्टरनेटली कुछ भी, अ, जर्म सेल्स बन सकते हैं। This is called law of independent assortment. कोई भी क्रोमोसोम्स किसी और क्रोमो के क्रोमोसोम के साथ, अ, पेयरिंग कर सकता है, ओके। तो वही चीज़ यहाँ पे क्लियर कट बोली गई है बेटा, law of independent assortment of chromosome, मतलब कोई भी क्रोमोसोम किसी और के साथ जा सकता है ना। तो मदर की आँखें एंड फादर के नाक मिल सकता है आने वाले बच्चे को।
अब ये जो chromosomal theory of inheritance बेटा सुट्टन एंड बोवेरी ने किया था, लेकिन इसके एक्सपेरिमेंटेशन, chromosomal theory के एक्सपेरिमेंटेशन के लिए थॉमस हंट मॉर्गन ने भी बहुत सारे काम किया था। उसने बताया था बेटा कि male and female Drosophila melanogaster को जो फ्रूट फ्लाई होती है इसको चूज किया था। आपको दिखाई दे रही है कि ये जो लॉन्गर है वो फीमेल है, ये शॉर्ट जो है वो मेल है, ठीक है। अब इसने इस एक्सपेरिमेंट के लिए chromosomal theory of एक, inheritance के एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन के लिए T H Hunt Morgan, Thomas Hunt Morgan ने काम किया था बेटा। एंड थॉमस हंट मॉर्गन ने, ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि थॉमस हंट मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर को ही क्यों लिया था, क्योंकि इसमें बेटा आप ऐसे बोल सकते हो बहुत सारी चीज़ें काम की थी। जैसे आपको बता रहा हूँ बेटा कि ये जो था ये सिंपल सिंथेटिक मीडियम में लेबोरेटरी में भी ग्रो किए जा सकते थे। दूसरी बात थी कि इनकी जो कंप्लीट लाइफ साइकिल थी वो दो वीक में ख़त्म हो जाती थी, ठीक है। ऑफ मेटिंग करने के बाद ऑफस्प्रिंग जो प्रोड्यूस होते थे, प्रोजेनी जो प्रोड्यूस होते थे वो लार्ज नंबर में मिलते थे। एंड इसके बाद थे कि मेल एंड फीमेल को बहुत इजीली सेपरेट डिफरेंशिएट किया जा सकता था, ठीक है। एंड इसके अंदर माइक्रोस्कोप के अंदर हेरिडिटी एंड वेरिएशन भी बहुत इजीली देखी जा सकती थी। इस वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि थॉमस एंड मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर को चूज किया था, ओके। एक चीज याद रखनी बेटा कि लिंकेज जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस बिटवीन द जीन्स. मतलब जिस दिन लिंकेज बढ़ा डिस्टेंस बिटवीन द जीन्स कम हो जाएगा, ठीक है बेटा। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ बेटा कि A B and C these are the genes present on the same chromosome. अब ए एंड सी के बीच में जो लिंकेज है वो कम होगा, क्यों? क्योंकि डिस्टेंस बिटवीन जीन्स ज्यादा है ना। सी और ए के बीच में देखिए कितना ज्यादा डिस्टेंस है, मतलब जब डिस्टेंस बिटवीन द जीन्स आप ऐसे बोल सकते हो, right, distance between the genes ज्यादा होगा तो लिंकेज क्या हो जाएगा, कम, ठीक है। आप ये नहीं बोल सकते हो कि ए एंड सी बहुत tightly linked to each other है, हाँ, लेकिन अगर मैं बोलूं कि बी एंड सी इनका डिस्टेंस बिटवीन द जीन्स बहुत कम है, डिस्टेंस बिटवीन द जीन्स अगर कम है तो इनका लिंकेज क्या होगी, इनकी दोस्तानी कैसी होगी, ज्यादा होगी, ठीक है बेटा। तो B and C are highly linked as compared to C and A, ठीक है। When the distance between the genes is low, linkage becomes high, ठीक है बेटा। यही चीज यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। तो लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन होता है बेटा दो क्रोमोसोम्स के बीच में, ठीक है। अब इसी चीज को अपन नेक्स्ट इसमें देखते हैं बेटा।
नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे जो एक अंडरलाइन करने वाली है बेटा, आ, इसका जो स्टूडेंट था बेटा टी एच मॉर्गन का, आ, जिसको आप बोल सकते हैं स्टूडेंट वर्ड, इसने ही जेनेटिक जीन मैपिंग को बताया था बेटा, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट याद रखेंगे अपन इसमें, है ना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ पे आते हैं। इसमें आप एक बात और याद रख लीजिए बेटा कि जब डिस्टेंस बिटवीन द जीन्स बहुत ज़्यादा होता है तो रिकॉम्बिनेशन के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ बेटा कि 37% रिकॉम्बिनेशन के चांसेस बढ़े थे, लेकिन डिस्टेंस बिटवीन अगर जीन्स कम था ना, टाइटली लिंक्ड थे वो, तो 1.3% ही रिकॉम्बिनेशन के चांस बने थे, ठीक है। तो इसी चीज़ को अपन देखते हैं नेक्स्ट वाले डायग्राम में। तो जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है बेटा, यहाँ पे ध्यान से देखिए कि W and Y है, distance between the genes is less, less अगर distance between the genes less है तो लिंकेज क्या होगा, लिंकेज होगा हाई, मतलब पेरेंटल कॉम्बिनेशन क्या मिलेगा, हाई, ठीक है बेटा। तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे कि जब distance between the two genes है वो लो होता है तो लिंकेज हाई होता है एंड पेरेंटल कॉम्बिनेशन भी हाई हो जाता है। लेकिन जब distance between the two genes बहुत हाई होता है, डिस्टेंस बिटवीन द जीन अगर हाई है तो देखिए बेटा पेरेंटल कॉम्बिनेशन कम हो जाएगा एंड यहाँ पे देखिए रिकॉम्बिनेशन के चांसेस बढ़ जाएंगे, मतलब लिंकेज क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो पेरेंटल कॉम्बिनेशन भी कम मिलने लगेगा। वेरी क्लियर बेटा। तो इसके मुकाबले देखिए यहाँ पे 98% पेरेंटल कॉम्बिनेशन था एंड इधर में सिर्फ 62% पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, मतलब कम हो गया ना, ठीक है। तो लिंकेज कम हो गया। अगर डिस्टेंस बिटवीन द जीन आप बढ़ा देंगे तो लिंकेज क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, and distance between the gene अगर घटा देंगे तो लिंकेज बढ़ जाएगा। यही चीज़ें दी हुई है यहाँ पे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं बेटा कि यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन जो हुआ है, नया रिकॉम्बिनेशन 37.2% हुआ है एंड यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन 1.2% है। ओके, मेरे ख्याल से गलती से मैंने बेटा पुरानी बुक का ये ले लिया है, लेकिन एक चीज़ आपके बुक में पेज नंबर 85 पे दी हुई है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, तो वहां पे दिखा है बेटा पॉलीजेनिक INHERITANCE, ठीक है। पॉलीजेनिक INHERITANCE का सीधा-सीधा मतलब क्या होता है बेटा कि multiple genes controlling a single character, ठीक है। मल्टीपल जीन्स जब एक कैरेक्टर को कंट्रोल करने लगे तो उसको अपन क्या बोलते हैं, पॉलीजेनिक INHERITANCE। जैसे मैं बोल रहा हूं कि आपको पता है बेटा कि ए ए बी बी सी सी ये जो होते हैं, ये जीन्स जो होते हैं, ये मल्टीपल जीन्स है, डोमिनेंट एलील है बेटा, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये तीन तरह के जो ये एलील फॉर्म है, जीन्स है, ये एक चीज को कंट्रोल करते हैं, दैट इज ह्यूमन कलर। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, पॉलीजेनिक INHERITANCE। इसमें फिर वीट का भी एक एग्जांपल आता है बेटा, ठीक है। तो इसको अपन याद रखेंगे, पॉलीजेनिक INHERITANCE क्या होता है, when multiple gene controlling a single character, इसको बोलते हैं बेटा पॉलीजेनिक INHERITANCE। इसके अलावा नेक्स्ट चीज जो दी है बेटा पेज नंबर एटी फाइव पे ही, इसी को अपन बोलेंगे प्लियोट्रॉफी, ठीक है। मेरी स्पेलिंग आपको पता है हमेशा मिस्टेक होती है तो एक बार देख लीजिए, ठीक है। When a single gene controls multiple characters, एक जीन मल्टीपल कैरेक्टर्स को कंट्रोल करने लगे तो उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, प्लियोट्रॉफी। इसका एक सिंपल सा एंड बेस्ट एग्जांपल है बेटा phenyl ketone urea. Phenyl ketone urea आपको पता है क्रोमोसोम नंबर 12 की बीमारी है। एंड फिनिल कीटोन यूरिया में होता क्या है बेटा कि फिनिल कीटोन यूरिया में एक एंजाइम नहीं बनता है बेटा, बनता है जिसका नाम है phenyl alanine hydroxylase, phenyl alanine hydroxylase. अब ये एंजाइम नहीं बनने की वजह से जो एंजाइम का फॉर्मेशन नहीं होता है बेटा, टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं होता है, एंड इसकी वजह से मेंटल रिटार्डेशन भी आता है एंड स्किन में पिगमेंटेशन भी होता है, लॉस ऑफ हेयर भी होता है, ठीक है। तो लॉस ऑफ हेयर हो गया, स्किन में पिगमेंटेशन आ गया, इसके अलावा मेंटल रिटार्डेशन आ गया, मतलब एक जीन की वजह से मल्टीपल चीजें इफेक्ट हो गई। तो इसको मैं क्या बोलूंगा बेटा, इसको मैं बोलता हूँ प्लियोट्रॉफी, ठीक है। इसको क्या बोलता हूँ बेटा, प्लियोट्रॉफी बोलता हूँ, ठीक है। चलिए समझ गए अपन प्लियोट्रॉफी में क्या होता है, single gene controlling many characters. And polygenic inheritance में क्या हो रहा था बेटा, three genes controlling a single character, है ना। चलिए इतना समझ गया। नेक्स्ट चीज जो इंपॉर्टेंट है बेटा, सेक्स डिटर्मिनेशन आपको पता है, तो इसको डिस्कवर जिसने किया था that is हेनकिंग। हेनकिंग ने बोला था कि एक स्पेसिफिक जो होता है बेटा स्ट्रक्चर होता है स्पर्मेट इंसेक्ट के जो उसने स्पर्म देखा था, स्पर्म रिसीव किया था, फ्यू इंसेक्ट में उसने देखा था कि क्या हो रहा था कि 50% ऑफ the जो स्पर्म है बोले इसमें एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ बॉडी है। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ बेटा, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि ये एक्स एंड वाई है, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस देखते हैं, इसमें हो गया एक्स मियोसिस वन हो गया, ठीक है, एंड ये हो गया मियोसिस टू, ठीक है, ठीक है, वाई वाई। तो अब इसने क्या बोला कि ये जो आधे क्रोमोसोम है ना, बोला 50% ऑफ द क्रोमोसोम, मतलब इसको यहाँ से कंसिडर कीजिए बेटा, यहाँ से ये 50% ऑफ द क्रोमोसोम है, इसमें स्पेसिफिक एक कैरेक्टर मिल रहा है जिसको एक्स बॉडी उसने बोला था। उस टाइम पे इसने क्या बोला था, एक्स बॉडी बोला था बेटा, ठीक है। एंड 50% जो क्रोमोसोम है उसमें एक्स बॉडी नहीं है, मतलब 50% क्रोमोसोम्स में क्या प्रेजेंट है, एक्स क्रोमोसोम है, एंड 50% में नहीं है, ठीक है। तो यही समझ गए, हेनकिन ने इसको डिस्कवर किया था बेटा, ठीक है। चलिए तो इस चीज़ को अपन याद रखेंगे, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें इसमें डिस्कवर की गई थी बेटा कि 50% में स्पर्म में एक्स क्रोमोसोम है, जब उसने उस टाइम पे उसको एक्स बॉडीज बोला था बेटा। अब इसके अलावा ग्रास हॉपर, ड्रोसोफिला एंड अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में किस तरह का सिस्टम होता है, इस चीज़ को अपन देखते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे देखते हैं बेटा, एक चीज़ होती है जिसको अपन बोलते हैं हेटेरोगैमी, ठीक है, मेल हेटेरोगैमी and female heterogamy, ठीक है, male heterogamy and female heterogamy. तो इसका मतलब क्या होता है, जो भी हेटेरोगैमस होगा वो आने वाले बच्चे का सेक्स डिटरमाइन करने वाला है, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ in case of human males, ये मैमल्स की बात कर रहा हूँ, ह्यूमंस की बात कर रहा हूँ, तो आपको पता है बेटा कि ह्यूमंस में मेल के पास क्या होता है एक्स वाई, फीमेल्स के पास क्या होता है एक्स एक्स। तो डिटर्मिनेशन ऑफ द चाइल्ड कौन करने वाला है? फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ ये है एक्स वाई, ये है एक्स एक्स, ये हो गई फीमेल। कुछ भी कर लो फीमेल के पास से तो एक्स ही आएगा, बट फादर की तरफ से क्या आ रहा है इससे आने वाले बच्चे का सेक्स डिटरमाइन होगा। अगर फादर की तरफ से एक्स आ गया तो ये हो जाएगी फीमेल, लेकिन अगर फादर की तरफ से आ गया वाई तो ये हो जाएगा मेल, ठीक है। तो इस चीज को मैं क्या बोलूंगा बेटा, मेल हेटेरोगैमी बोलूंगा, ठीक है। चलिए इसके बाद सेम चीज आपको दिखाई दे रही है कि ड्रोसोफिला में भी है, ये मेल ड्रोसोफिला है, ये फीमेल ड्रोसोफिला है, ठीक है बेटा। फीमेल ड्रोसोफिला के पास एक्स एक्स ही है, मतलब ये कुछ भी कर लो एक्स ही देगी, लेकिन फादर की तरफ से क्या आएगा, मेल ड्रोसोफिला की तरफ से क्या आएगा, ये डिटरमाइन करने करेगा आने वाले बच्चे का, ठीक है। तो अगर वाई आ गया तो वो मेल हो जाएगा एंड एक्स आ गया तो फीमेल आ गया। ये तो हो गया मेल हेटेरोगैमी का एग्जाम्पल। लेकिन अगर आप बोलेंगे what is the example of female heterogamy, female heterogamy का एग्जाम्पल है बेटा crossing in chicken and hen, ठीक है। तो आपको दिखाई दे रहा है ये मुर्गा एंड मुर्गी है, ठीक है बेटा। तो आपको दिखाई दे रहा है कि इस बर्ड में ये जो फीमेल है इसके पास है जेड डब्ल्यू, मतलब फीमेल के पास है जेड डब्ल्यू, मेल के पास है जेड जेड। अब कुछ भी कर लो मेल के पास से तो जेड ही आएगा, लेकिन फीमेल के पास से क्या आ रहा है ये डिटरमाइन करेगा आने वाले बच्चे का सेक्स डिटर्मिनेशन। अगर फीमेल के पास से जेड आ गया तो वो हो जाएगा मेल, लेकिन अगर फीमेल के पास से डब्ल्यू आ गया तो, तो वो आने वाला बच्चा जो है वो फीमेल हो जाएगी, ठीक है बेटा। तो इस चीज को जहां पे फीमेल डिटरमाइन करनी है या फिर उसके गैमेट्स अलग-अलग है, इसको मैं बोलता हूँ फीमेल हेटेरोगैमी, ठीक है बेटा। तो इतना अपन याद रखेंगे, ओके। अब ग्रास हॉपर का एग्जांपल देख लेते हैं बेटा। तो ग्रास हॉपर में क्लियर कट लिखा हुआ है it is XO type of sex determination grasshopper में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला है बेटा कि males is having only X chromosome, तो इसको मैं एक्स या ओ बोल दूंगा, ठीक है, एक्सओ टाइप, ठीक है। एंड ये जो फीमेल है it is having a pair of X chromosome, तो पेयर ऑफ एक्स क्रोमोसोम ले लिया। अब फादर के पास से क्या आएगा, फादर के पास से एक्स आया एंड मदर के पास से तो एक्स ही आएगा, तो ये क्या हो जाएगी, ये फीमेल हो जाएगी। लेकिन फादर की तरफ से ओ आया एंड मदर की तरफ से एक्स आ गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेल।
ये क्या हो जाएगी बेटा, ये हो जाएगी फीमेल। वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से ये जो ग्रास हॉपर में सेक्स डिटर्मिनेशन है, ये किस तरह का सेक्स डिटर्मिनेशन है बेटा, ये है XO type of sex determination, क्योंकि एक्सओ आ रहा है मतलब मेल हो रहा है, एक्स एक्स आ रहा है मतलब फीमेल हो रहा है, है ना। देखिए अब वही चीज़ डिस्कस की है बेटा कि male heterogamy and female heterogamy. तो मैंने आपको अभी अभी बताया था कि मेल की तरफ से मेल हेट्रोगैमी किस किस में दिखाई देती है, ये दिखाई देती है बेटा ह्यूमंस एंड ड्रोसोफिला में। फीमेल हेट्रोगैमी किस में दिखाई देती है, चिकन एंड हेन के केयर में, ब-, हेन के केस में बेटा, बर्ड्स के केस में। तो बहुत ईजी चीज़ है ये, यहाँ पे कुछ भी ऐसा, अ, डिफरेंट नहीं है बेटा, ठीक है। अब इस सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस में क्या पढ़ाने की ज़रूरत है आप बताइए, ठीक है। आपको पता है बेटा बच्चों की वाली बात है कि पापा के पास होता है एक्स वाई एंड मदर के पास होता है एक्स एक्स। मदर से तो एक्स ही आएगा, पापा से क्या आने वाला है वो डिपेंड करता है कि आने वाले बच्चे का सेक्स क्या आने वाला है। अगर मद-, पापा की तरफ से आ गया एक्स तो हो जाएगी लड़की, पापा की तरफ से आ गया वाई तो हो गया लड़का। चलिए बेटा, तो एक चीज़ जो यहाँ पे नहीं दी है तो आपको पता है बेटा कि determination of sex in honey bee कैसे होता है, देखिए अच्छे से देख लेते हैं बेटा। सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं, नंबर वन, यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है बेटा, यहाँ पे क्या है, एक फीमेल है, क्वीन है या जो भी है, ठीक है बेटा। तो ये क्वीन में क्या है, जैसे कि आपको पता है ये क्वीन कैसे बनी है, इसके पास होता है बेटा thirty two chromosome. Thirty two chromosomes में फिर ये क्या होता है बेटा, मियोसिस की प्रोसेस होती है। मियोसिस आपको पता है बेटा रिडक्शनल डिवीजन है। रिडक्शन होने के बाद क्या हो जाएगा, sixteen chromosome and sixteen chromosome, दो ये बन जाएंगे, ठीक है बेटा। और आपको पता है ये जो होते हैं अनफर्टिलाइज एग, अगर अनफर्टिलाइज रह गए एंड इसके अंदर फिर एक प्रोसेस होती है जिसको मैं बोलता हूँ बेटा पार्थेनोजेनेसिस। पार्थेनोजेनेसिस की प्रोसेस हो गई। देखिए माँ को एक फादर की जरूरत नहीं पड़ी पार्थेनोजेनेसिस एंड मियोसिस के प्रोसेस को, क्योंकि without the help of father उसने पार्थेनोजेनेसिस की प्रोसेस में अपने डाला अंडों को एंड उससे क्या बन गया, मेल। मतलब एक माँ को ड्रोन पैदा करने के लिए, एक मेल पैदा करने के लिए कभी भी एक फादर की जरूरत नहीं पड़ी। हाँ, लेकिन उसको खुद को पैदा होने के लिए कहीं ना कहीं एक फादर की जरूरत रही होगी, क्योंकि ठीक है आप यहाँ पे थर्टी टू क्रोमोसोम्स है तो सोलह कहाँ से आए होंगे, उसके पिताजी से आए होंगे, एंड सोलह कहाँ से आएंगे, उसके मदर से आए होंगे, ठीक है बेटा। मतलब ये जो पोता है, ये जो पोता बना हुआ है, ये इसका, इसका फादर तो कोई नहीं है, क्योंकि माँ ने पार्थेनोजेनेसिस की प्रोसेस यूज की है इसको पैदा करने के लिए, तो इसका कोई फादर तो नहीं है, लेकिन इसका कोई दादाजी जरूर रहा होगा। यही तो इसमें लास्ट में एक एग्जाम्पल दिया है बेटा, they can not have father और son but they can have grandfather and they can have grand grandson. यही तो बात बोली गई है। वेरी क्लियर बेटा। तो आपको पता है ये प्रोसेस कैसे होती है, ठीक है। तो मदर ने अनफर्टिलाइज्ड एग का सहारा लेके पार्थेनोजेनेसिस के प्रोसेस बना के पोते को पैदा मतलब बच्चे को पैदा किया है जो कि इसका पोता था, लेकिन वो खुद पैदा होने के लिए माँ को पता है दादा मतलब उसके पिताजी की एंड माँ की जरूरत रही होगी, ठीक है। लेकिन इसको बच्चे पैदा करने के लिए पति की जरूरत नहीं थी, ठीक है बेटा। मोर करेक्ट अगर आप बोलेंगे तो इसके वो नाना जी थे, दादाजी भी नहीं थे, नाना जी थे वो, ठीक है बेटा। ये क्या रहेंगे उसके नाना जी थे, ना कि दादाजी थे। तो this is her his नाना जी, ठीक है। इसने इसको पैदा किया एंड इसने इसको पैदा किया, ठीक है। तो यही चीजें दी हुई बेटा। सेक्स डिटर्मिनेशन इन हनी भी क्या होता है एंड ड्रोन आपको पता है कैसे पैदा होते हैं, अनफर्टिलाइज एग से, पार्थेनोजेनेसिस के प्रोसेस से पैदा होते हैं, ठीक है। चलिए तो इतना समझ में आ गया अपने को। चलिए नेक्स्ट चीज पे आते हैं बेटा, that is mutation. तो म्यूटेशन आपको पता है जब जब भी म्यूटेशन का नाम आएगा बेटा तो ह्यूगो डिवेरिस का नाम आपके इस पे जबान पे आना चाहिए कि म्यूटेशन को किसने दिया था बेटा, ऑर्निथेरा लेमार्कियाना पे उसने एक्सपेरिमेंट किया था बेटा, फोर ओ क्लॉक प्लांट जिसको बोलते थे, इसके ऊपर म्यूटेशन करके ये चीज़ बताया था बेटा, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं दी हुई है कि म्यूटेशन किन किन वजहों से हो सकता है, loss of deletion, insertion, duplication, इन सारी चीज़ों से हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि ये क्रोमोसोम है बेटा, क्रोमोसोम यहाँ पे अलग अलग पार्ट है, A B C D E F G, ठीक है। अब ड्यूरिंग मियोसिस या हो सकता है कि जब इनकी कॉपिंग हो रही हो तो अलग सा एक म्यूटेशन हो गया हो एंड इसमें क्या हो गया हो कि क्रोमोसोम है यहाँ पे सीधा बी से चालू हो गया, ए वाला क्रोमोसोम ही प्रेजेंट नहीं है, मतलब ये क्या हो गया, ये डिलीशन का एग्जाम्पल है। इसके अलावा ट्रांसलोकेशन भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि अगले वाले क्रोमोसोम में ए की पोजीशन ये हो गई एंड जी की पोजीशन ये हो गई, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप ऐसे बोल सकते हो एक क्रोमोसोम का ट्रांसलोकेशन हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो भी चेंजेस आता है, इंसर्शन हो गया, डुप्लीकेशन हो गया, डिलीशन हो गया, मतलब अ, अगर आप बोलेंगे तो डुप्लीकेशन का मतलब जी, यहाँ पे भी जी, यहाँ पे भी जी, डुप्लीकेट हो गया ना वो जीन बेटा। तो इस तरह का जो भी चीजें होती है क्रोमोसोम के ऊपर, पॉइंट म्यूटेशन वगैरह हो जाती है, तो इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, म्यूटेशन बोलते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से बहुत सारी अलग-अलग तरह की बीमारियां आ जाती है, ठीक है, जिसको अपन यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पॉइंट म्यूटेशन भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से अलग-अलग तरह की बीमारियां हो सकती है इस म्यूटेशन की वजह से, ठीक है। कुछ चीजें हो सकता है बेटा यूजफुल भी हो, लेकिन मैनी अ टाइम ये हार्मफुल भी हो सकती है। इवोल्यूशन के सेंस में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे यूजफुल म्यूटेशन भी हुए हैं, लेकिन इसके अलावा बहुत सारे हार्मफुल म्यूटेशन भी हु-, हुए हैं बेटा। जैसे मैं बोलूँ कि हिरोशिमा एंड नागासाकी, अ, पे बम्बार्डिंग हुई थी, अ, जो अपन ने नहीं क्या little man and fat boy नाम की जो मिसाइल वगैरह गिरा दिए थे। आज के डेट में भी जापान में ऐसे बच्चे पैदा हो रहे हैं कि जिसमें म्यूटेटेड ऑर्गन्स है या म्यूटेटेड जीन्स इनहेरिटेड हो रहे हैं बेटा, ठीक है। चलिए, तो इस चीज़ को अपन समझ चुके हैं एंड देख चुके हैं, ठीक है। अब सीधी सीधी एक बात आती है बेटा कि जेनेटिकल डिसऑर्डर्स पे आ चुके हैं। बट बिफोर we start मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बता दूं, ये जो जेनेटिकल डिसऑर्डर्स है, ये जेनेटिकल डिसऑर्डर्स दो तरह के होते हैं। एक होता है बेटा मेंडेलियन डिसऑर्डर एंड दूसरा होगा क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि मेंडेलियन डिसऑर्डर क्या है, क्रोमोसोमल डिसऑर्डर क्या है। देखिए सीधी सीधी बात है, पूरे के पूरे क्रोमोसोम्स है। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे a pair of chromosome two, second, third, ऐसे करते करते आपको पता है 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं हर ह्यूमन के अंदर। लास्ट जो क्रोमोसोम होता है वो एक्स वाई होता है बेटा, ठीक है। अब सारे क्रोमोसोम सही है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ क्रोमोसोम नंबर 12 में, ये देखिए ये क्रोमोसोम नंबर 12 है, बाकी सारे क्रोमोसोम सही है। फर्स्ट से लेके 23 क्रोमोसोम्स कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ एक क्रोमोसोम के एक जीन्स में गड़बड़ हो गई है, पॉइंट म्यूटेशन हो गया, ठीक है। तो एक सिंगल जीन के बाकी सब क्रोमोसोम सही है, लेकिन एक क्रोमोसोम के एक जीन में गड़बड़ हो गई, पॉइंट म्यूटेशन हो गया, तो वो किस कैटेगरी में आएगा बेटा? Mendelian disorder. हाँ, इसके अलावा भी क्रोमोसोमल डिसऑर्डर किसमें आते हैं? क्रोमोसोमल डिसऑर्डर में क्या होता है बेटा, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि पूरा का पूरा एक क्रोमोसोम ऐड या सब्सट्रैक्ट हो गया, तो उसको मैं क्या बोलूंगा? Chromosomal disorder. जैसे मैं बोल रहा हूँ कि किसी व्यक्ति के अंदर 44 ऑटोसोम्स तो है, लेकिन एक डबल एक्स वाई क्रोमोसोम आ गया है, मतलब इसका क्रोमोसोम नंबर कितना हो जो गया, 46 रहेगा क्या? 44 प्लस एक्स एक्स वाई हो गया, तो ये क्रोमोसोम नंबर कितने हो गए? 47। जब पूरा का पूरा क्रोमोसोम ऐड या सब्सट्रैक्ट होता है बेटा, तो उसको मैं क्या बोलता हूँ बेटा, उसको मैं बोलूंगा क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। सीधा सीधा नाम बता रहा है बेटा, जब भी क्रोमोसोमल डिसऑर्डर की बात आएगी आपको याद रखना है कि सीधा सीधा एक क्रोमोसोम ऐड या सब्सट्रैक्ट हो रहा है। मेंडेलियन डिसऑर्डर में क्रोमोसोम नंबर ऐड या सब्सट्रैक्ट नहीं होता है, एक किसी तो भी एक क्रोमोसोम के एक जीन में पॉइंट म्यूटेशन होने की वजह से गड़बड़ हो रही है। तो इतना आपको समझ हो गया होगा बेटा कि जेनेटिक डिसऑर्डर के दो कैटेगरी है, एक है मेंडेलियन डिसऑर्डर, एक है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। मेंडेलियन डिसऑर्डर में एक क्रोमोसोम के पॉइंट जीन में एक थोड़ा सा म्यूटेशन होता रहता है, एंड क्रोमोसोमल डिसऑर्डर में पूरा का पूरा आप ऐसे बोल सकते हो एक क्रोमोसोम ऐड या सब्सट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है। तो आपको दिखाई दे रहा है बेटा कि ये जो जेनेटिकल डिसऑर्डर्स है इनको डिटरमाइन करने का तरीका क्या है, ये आपको पता है बेटा, एक पेडिग्री एनालिसिस करना पड़ता है, ठीक है। तो पेडिग्री एनालिसिस में आ, कैसे किसी फैमिली में कोई बीमारी है, किस बीमारी का कोई आ, बीमार जो है पता चलता है। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ बेटा हीमोफीलिया रॉयल डिजीज़ है, आपको पता है कि क्वीन विक्टोरिया को भी ये डिजीज़ है बेटा, एंड वो कैरियर थी लेकिन उसके बहुत सारे आने वाले बच्चों को ये डिजीज़ हुई है फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन, ठीक है बेटा। तो ये बीमारी पेडिग्री एनालिसिस से अपने को पता चलता है कि generation to generation family tree में कैसे एक बीमारी का कोई, अ, निशान रहता है, वो आगे बढ़ते ही चले जाता है, उनके, अ, प्रोजेनी में भी चले जाता है। जैसे मैं बोल रहा हूँ बेटा कि आपने सुना होगा इसके दादाजी को भी डायबिटीज़ था, इसके पिताजी को भी डायबिटीज़ था, इसको भी डायबिटीज़ है, या फिर इसके पिताजी को मतलब, अ, हो सकता है कि कोई स्पेसिफिक टाइप की बीमारी हो, जैसे सिकल सेल का भी होता है इनहेरिटेंस। तो इन सारी चीज़ों को कैसे स्टडी, स्टडी किया जाता है बेटा, थ्रू, अ, पेडिग्री एनालिसिस, ठीक है। तो जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है बेटा कि जब भी रेक्टेंगल आएगा, स्क्वायर आएगा तो वो क्या हो गया, मेल, सर्कल आएगा मतलब फीमेल, मतलब ये हो गया मेल। मेल की शादी, शादी करने के लिए या मेटिंग करने के लिए देखिए क्या ज्वाइन करते हैं, ज्वाइन करते हैं दोनों को। ये हो गया मेल, ये हो गई फीमेल, इनकी मेटिंग करनी है तो इसको ज्वाइन कर दीजिए बेटा, ठीक है। अब इनके अगर बच्चे पैदा होने हैं, फॉर एग्जांपल इनका, अ, लड़की पैदा हुई तो इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर दूंगा, इसके साथ में लड़का भी पैदा हुआ तो ऐसे दे दूंगा, तो ये उनके बच्चे रिप्रेजेंट कर रहे हैं बेटा, ठीक है। अगर इसमें से किसी को बीमारी है, फॉर एग्जांपल इसको बीमारी है लड़के को, तो मैं इसको ऐसे बॉक्स कर दूंगा, ठीक है। अगर वो कैरियर है, कैरियर को कभी-कभी इस तरह से भी हाफ सर्कल भी डार्क करके रिप्रेजेंट किया जाता है बेटा, ठीक है। अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये मेल है एंड ये फीमेल है एंड दोनों के बीच में डबल लाइन आ गई, डबल लाइन आने का मतलब क्या होता है बेटा कि mating between closely related individual है, भाई बहन की शादी हो गई है, ठीक है बेटा, ये सारी चीज़ें। एंड यहाँ पे अगर ऐसा सिंबल आ गया, फॉर एग्जांपल यहाँ पे चार लिखा है या पाँच लिखा है, तो अनअफेक्टेड, अ, पांच ऑफस्प्रिंग है, इनका सेक्स नहीं बताया गया है या मेल है या फीमेल है, लेकिन, अ, ऑफस्प्रिंग्स है जो अनअफेक्टेड है, ठीक है। अब इसमें बहुत सारी बीमारी आती है बेटा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें, अ, फिनिल कीटोन्यूरिया आता है, सिस्टिक फाइब्रोसिस आता है, ठीक है। मेंडेलियन डिसऑर्डर मैंने अभी भी बताया बेटा कि मेंडेलियन डिसऑर्डर क्या होता है कि क्रोमोसोम सिंगल म्यूटेशन की वजह से होता है, सिंगल जीन म्यूटेशन। ये क्रोमोसोम सारे के सारे सही है, लेकिन इस क्रोमोसोम के एक जीन में थोड़ा सा म्यूटेशन होने की वजह से, पॉइंट म्यूटेशन होने की वजह से ये बीमारी आ गई है, ठीक है। तो बहुत सारी बीमारियों के एग्जाम्पल है बेटा, इसमें से ही कोई ना कोई एग्जाम्पल आ जाएगा। तो मेंडेलियन डिसऑर्डर के एग्जाम्पल क्या है, हीमोफीलिया है, सिस्टिक फाइब्रोसिस है। हीमोफीलिया आपको पता है बेटा क्रोमोसोम नंबर ग्यारह की वजह से होता है। सिस्टिक फाइब्रोसिस क्रोमोसोम नंबर सात के शॉर्ट आर्म पे इसका क्रोमोसोम होता है बेटा, ठीक है, जीन होता है बेटा। इसके बाद सिकल सेल एनीमिया आपको पता है बेटा, ठीक है, सॉरी हीमोफीलिया मैंने हीमोफीलिया एक्स क्रोमोसोम पे होता है बेटा, सॉरी, ठीक है, हीमोफीलिया एक्स क्रोमोसोम है। Sickle cell anaemia chromosome number बारह है। कलर ब्लाइंडनेस भी एक्स क्रोमोसोम है। दो बीमारियां हैं बेटा, हीमोफीलिया एंड कलर ब्लाइंडनेस, ये आपको याद रखना है, ये एक्स क्रोमोसोम की बीमारी है। फिनिलकीटोन्यूरिया क्रोमोसोम नंबर बारह की है। थैलेसेमिया जो है, इसका अल्फा थैलेसेमिया जो होता है वो क्रोमोसोम नंबर सोलह की वजह से होता है। बीटा थैलेसेमिया जो होता है वो क्रोमोसोम नंबर बारह की वजह से होता है, ठीक है। तो इसको आप लिख लीजिए बाजू में कि कौन सी बीमारी किस वजह से होती है, ठीक है। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है कि मैं बोल रहा हूँ कि हीमोफीलिया ये एक्स क्रोमोसोम की बीमारी है, कलर ब्लाइंडनेस ये एक्स क्रोमोसोम की बीजा-, बीमारी है, सिस्टिक फाइब्रोसिस क्रोमोसोम नंबर 7, sickle cell anaemia chromosome number 11, ठीक है, phenylketonuria chromosome number 12 and thalassemia के दो टाइप होते हैं, alpha thalassemia, beta thalassemia. Alpha thalassemia होता है क्रोमोसोम नंबर 16 की वजह से एंड बीटा थैलेसीमिया होता है बेटा क्रोमोसोम नंबर सो, अ, ग्यारह की वजह से। ओके, ठीक है, तो आपके सामने एग्जाम्पल आ चुके हैं बेटा, तो भूल जाइए कि यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, काट लीजिए इसको, ठीक है। अब देखिए मैं अब आपको एक सिंपल ट्रिक बताता हूँ। पेडिग्री एनालिसिस सबसे इजी चीज़ है पूरे दुनिया की, सबसे इजी कोई कंसेप्ट है ना इस दुनिया का तो वो पेडिग्री एनालिसिस होता है बेटा, ठीक है। कैसे होता है ये बताता हूँ, ठीक है। देखिए सिंपल सी ट्रिक है। सबसे पहले तो ये जो पेडिग्री एनालिसिस में अपने को चार तरह की बीमारियां ढूंढनी पड़ती है, ठीक है। एक होता है सेक्स लिंक्ड रेसेसिव, दूसरा होता है सेक्स लिंक्ड डोमिनेंट, तीसरा होता है ऑटोसोमल रेसेसिव एंड तीसरा होता है ऑटोसोमल डोमिनेंट, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको कभी भी पूछा जाएगा तो वो सेक्स लिंक्ड रेसेसिव या ऑटोसोमल रेसेसिव के ऊपर पूछा जाएगा, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करते हैं ये भी मैं बता देता हूँ, इन, इनको भी कैसे पहचानना है ये भी चीजें बता देता हूँ बेटा, ठीक है। अब सबसे पहले कभी भी आपके सामने इस तरह का कोई भी चार्ट आया ना, सबसे पहले आप ढूंढेंगे कि सबसे पहले ये सेक्स लिंक्ड है या ऑटोसोमल है, मतलब इस बीमारी का क्रोमोसोम एक्स है या एक से लेके 22 क्रोमोसोम के ऊपर ये बीमारी है। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ बेटा कि ये क्रोमोसोम नंबर 1 है, ये क्रोमोसोम नंबर 2 है, ये क्रोमोसोम नंबर 3 है, ऐसे करते करते 23वां क्रोमोसोम आएगा, क्रोमोसोम एक्स या वाई, ठीक है बेटा। मोस्टली एक्स पे ही होती है बीमारियां, ठीक है। तो अगर ये क्रोमोसोम की बीमारी पॉइंट म्यूटेशन क्रोमोसोम नंबर 1 से लेके 22 तक हुआ है तो इसको मैं बोलूंगा बेटा ऑटोसोमल बीमारी। एंड अगर इस क्रोमोसोम की बीमारी एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है तो इसको मैं बोलूंगा सेक्स लिंक्ड डिजीज या एक्स लिंक्ड डिजीज, समझ गए, ठीक है। तो इतना समझ गए। अब आपको ये पता करना है कि ये जो चार्ट दिया हुआ है ये X chromosome sex linked disease है, ये सेक्स लिंक्ड डिजीज है या ऑटोसोमल डिजीज है। फिर वो डोमिनेंट रेसेसिव मैं आपको 2 मिनट में बताता हूँ, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले तो देखिए, अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये एक्स लिंक्ड डिजीज है, मतलब ये, अम, एक्स क्रोमोसोम पे है, ये क्रॉस चेक करते हैं, ठीक है। तो मैं बोलता हूँ कि अगर ये एक्स लिंक बीमारी होती तो ये होती एक्स डैश एक्स डैश, ये जो फीमेल पैदा हुई है ये भी है एक्स डैश एक्स डैश, ठीक है। इसी फीमेल को देखिए, आपको हो, हो सकता है ये डिजीज वाले को कंपेयर करके देखिए क-, किसी भी चार्ट में, ठीक है। तो आपको दिखाई दे रहा है बेटा कि ये जो फीमेल पैदा हुई है ये है X dash X dash. Sex link भी, देखिए सेक्स लिंक बीमारी में क्या होता है बेटा, सेक्स लिंक बीमारी में एक्स एक्स ये हो गया नॉर्मल, एक्स डैश एक्स ये हो गया कैरियर, कैरियर कभी बीमार नहीं होते हैं, लेकिन एक्स डैश एक्स है, एक्स डैश एक्स डैश तो वो हो जाएगी डिजीज। तो यहाँ पे अपने को क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये सेक्स लिंक्ड डिजीज है तो ये वाली जो फीमेल है इसका जीनोटाइप है एक्स डैश एक्स डैश, ठीक है, मतलब इसके पेरेंट्स क्या रहे होंगे, ये मदर हो गई एक्स डैश एक्स डैश, बीमार है ना, वो बीमार दिखाई दे रही है ना, एक्स डैश एक्स डैश है। अब ये समझ गए, इसका फादर लेकिन नॉर्मल दिखाई दे रहे हैं। Father are never carrier for a disease in case of sex link disease, मतलब इधर एक्स डैश वाई ये नॉर्मल होगा एंड एक्स डैश वाई, मतलब एक्स वाई है ये तो नॉर्मल हो गया, लेकिन एक्स डैश वाई है तो ये कैरियर नहीं होगा, ये सीधा डिजीज हो गया। लेकिन यहाँ पे इस केस में ये तो सीधा सीधा नॉर्मल दिखाई दे रहा है, मतलब ये है एक्स वाई। अब ये गड़बड़ हो गई है। आपको पता है बेटा कि चलिए मैं मानता हूँ कि ये वाला जो एक्स है ये मम्मी की तरफ से एक एक्स डैश आया होगा, लेकिन ये एक्स दूसरा डैश कहाँ से आया, क्योंकि इसका फादर तो नॉर्मल है। एंड सेक्स लिंक डिजीज में एक लड़की को बीमार करने के लिए उसका फादर बीमार चाहिए। फिर से सुनिए, सेक्स लिंक बीमारी में एक लड़की को बीमार करने के लिए उसका फादर बीमार चाहिए। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बेटा कि इसका फादर तो नॉर्मल है, मतलब क्या ये बीमारी एक्स लिंक बीमारी है या ऑटोसोमल बीमारी है? बिल्कुल सही, आपने बोला ये एक्स लिंक बीमारी हो ही नहीं सकती है, ये ऑटोसोमल बीमारी है, ठीक है। तो ये समझ गया कि ये ऑटोसोमल डोमिनेंट होगी या ऑटोसोमल रेसेसिव होगी, सेक्स लिंक तो है नहीं, ठीक है बेटा, इतना समझ गए। अब एक आपको सिंपल सी ट्रिक देती हूँ, देता हूँ, <laughs> सॉरी, ठीक है, जेंडर चेंज, ठीक है। तो आपको पता है बेटा कि ये जो है सिंपल ये ट्रिक है, एक याद रखेंगे इसको कि अनअफेक्टेड, लिख लीजिए, unaffected parents may have affected baby. क्या होंगे? Unaffected parents may have affected baby. तो इसको अपन क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे रेसेसिव, ऑटोसोमल रेसेसिव का एग्जाम्पल है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये ठीक नहीं बैठ रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है पता है? Affected parents are having affected baby, affected parents are having affected baby, ठीक है बेटा। तो इस वजह से ये ऑटोसोमल रेसेसिव नहीं है, कहीं ना कहीं ये ऑटोसोमल डोमिनेंट बीमारी है, ठीक है। तो ये ए वाला जो डायग्राम है ये मायोटोनिक डिस्ट्रोफी का डायग्राम है बेटा, एंड ये ऑटोसोमल डोमिनेंट है। अब दूसरे डायग्राम पे आता है बेटा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे फिर से एक चीज देखिए कि ये सेक्स लिंक्ड है।
या ऑटोसोमल है, इस चीज़ को सबसे पहले ढूंढते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये जो लड़की है इसको मैं बोलता हूँ कि ये एक्स डैश एक्स डैश रही है, ठीक है। अगर ये सेक्स लिंक बीमारी है तो इसको बीमार करने के लिए एक्स डैश एक्स डैश बोल रहा हूँ, लेकिन आप देख पा रहे हैं इसका पेरेंट जो है, ये फादर देखिए, फादर क्या है, फादर हो रहा है नॉर्मल, ये हो गया एक्स वाई, एंड मदर अगर कैरियर भी है तो एक्स डैश एक्स बोलूंगा, ठीक है। चलो एक डैश एक एक्स डैश इधर से आ गया होगा मदर की तरफ से, लेकिन ये दूसरा वाला एक्स डैश कहाँ से आया, पड़ोसी से आया क्या, इसका फादर तो डिजीज नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा, ये कहीं ना कहीं एक्स लिंक डिजीज नहीं है, मतलब इधर ये ऑटोसोमल रेसेसिव है या ऑटोसोमल डोमिनेंट है। और अभी-अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया था, unaffected parents may have affected baby, तो आपको दिखाई दे रहा है unaffected parents are having affected baby, unaffected parents are having affected baby, मतलब ये किस चीज का एग्जाम्पल है बेटा, ऑटोसोमल रेसेसिव, ठीक है। तो ये देखिए किसका एग्जाम्पल था, sickle cell anaemia, it is a autosomal recessive disease, ठीक है। एक बीमारी जो आपके ncert में दी है बेटा, पेज नंबर नाइन्टी, नाइन्टी पे, सॉरी ठीक है, 89 टू 90 पे दिया है बेटा, लास्ट में दिया हुआ है कलर ब्लाइंडनेस। तो कलर ब्लाइंडनेस के बारे में एक चीज़ याद रखेंगे कि colour blindness is a sex linked recessive disease. इसमें आप ऐसे बोल सकते हो कि मेल्स में ये ज़्यादा प्रोमिनेंट होती है, 100 में से 8% मेल्स को ये इफेक्ट करती है, 0.4 फीमेल्स को इफेक्ट करती है। 8% मेल मतलब 100 पर 100 में से 8 लड़कों को ये होगा एंड 1000 में से 4 लड़कियों को ये होगा, ठीक है बेटा, ठीक है। इसमें आपको पता है कि इसके बहुत सारे टाइप होते हैं बेटा, red colour blindness, red and green में डिफरेंशिएट नहीं होता है, येलो एंड ब्लू में डिफरेंशिएट नहीं होता है, ठीक है। तो एक्स क्रोमोसोम की ये बीमारी है बेटा, सेक्स लिंक्ड रेसेसिव टाइप की ये बीमारी है बेटा, ठीक है। चलिए तो इसको अपन याद रखेंगे, ठीक है, ओके। उसके बाद आती है बेटा आपकी नेक्स्ट डिजीज जो है, इसको अपन बोलते हैं हीमोफीलिया। थोड़ी देर में अपन पूरे पूरे सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है, तो बने रहिए बेटा, मेरे में जितनी एनर्जी उतना मैं कर पा रहा हूँ, ठीक है। हीमोफीलिया पे आता है बेटा। हीमोफीलिया में आपको दिखाई दे रहा है कि it is a sex linked recessive, ये स्टार मार्क कर लीजिए बेटा। ये जो है सेक्स लिंक्ड डिजीज है, मतलब कहीं ना कहीं इसका जो क्रोमोसोम है ये एक्स क्रोमोसोम है बेटा, ठीक है। एंड इसमें आप ऐसे बोल सकते हो, इसको ब्लीडर्स डिजीज भी बोलते हैं बेटा, इसको रॉयल डिजीज भी बोलते हैं, क्योंकि फैक्टर नंबर 8, ऐसे नहीं लिखते वैसे इसको, 8, factor number 8 Roman and factor number 9 जो है क्रिसमस फैक्टर, इसकी वजह से ये बीमारी होती है बेटा, ठीक है। एंड इसमें, अ, जो क्लॉट करने की ताकत होती है पर्सन की वो नहीं होती है, ठीक है। एंड इसमें आप ऐसे बोल सकते हो कि हेटेरोजाइगस फीमेल जो होती है वो अपने बच्चों को ये ट्रांसमिट कर सकती है। तो heterozygous female carrier transmit the disease to females, मतलब फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि ये हीमोफिलिक फीमेल है, ठीक है, एंड ये है मेल, ठीक है। तो अब इससे बच्चा पैदा हुआ है, एक लड़का पैदा हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया एक्स एच वाई, मतलब ये जो सन होगा ये हो जाएगा डिजीज, मतलब एक कैरियर फीमेल ने किसको ये डिजीज दे दी है, अपने सन को दे दी, ठीक है बेटा। तो आप ऐसे बोल सकते हो कि इसमें होता है। एंड अगर आप बोलेंगे, अ, इसको रॉयल डिजीज क्यों बोलते हैं, तो आपको पता है कि ये जो महारानी है क्वीन विक्टोरिया, इसका नाम भी लिखा हुआ है, देखिए क्वीन विक्टोरिया हीमोफिलिक है, एंड इसके जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा इनकी डेथ हो गई थी, कोई 4 साल की उम्र में, कोई 31 साल की उम्र में, ठीक है बेटा। तो ये हीमोफीलिया डिजीज है। तो सिकल सेल एनीमिया आपको पता है बेटा कि it is a autosomal recessive disease. देखिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, it is a autosomal recessive disease. And इसमें 3 कंडीशंस आती है बेटा। अगर फादर एंड मदर की तरफ से H B A H B आया तो वो नॉर्मल है, लेकिन H B A H B S आया तो ये हो जाता है बेटा carrier, and H B S H B S आ गया तो ये हो जाता है डिजीज, इनकी डेथ मतलब, अ, डेथ हो जाती है, ठीक है बेटा। तो इस तरह से जीन्स होता है बेटा। एंड आपको पता है इसमें कॉज क्या होता है, एक म्यूटेशन होता है क्रोमोसोम नंबर 11 पर। क्रोमोसोम नंबर 11 की ये बीमारी है बेटा, ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज है ये। एंड क्रोमोसोम नंबर 11 पे क्या होता है, पॉइंट म्यूटेशन में की होने की वजह से glutamic acid is replaced by valine on the sixth portion of beta globin chain of haemoglobin, and इसकी वजह से फिर ये बीमारी होती है बेटा। तो जैसे कि आपको नीचे दिखाई दे रही है, ठीक है, ये जो है देखिए जी ए जी एम आर ए में जी जी यू जी हो गया है बेटा, ठीक है। तो ये सिकल सेल जीन होता है, इसका जो शेप होता है वो सिकल सेल का हो जाता है। ये जो है नॉर्मल है, नॉर्मल वाला आरबीसी होता है बेटा, ठीक है। इससे फिर, अ, जॉन्डिस होने के भी चांसेस होते हैं बेटा, ठीक है, एनीमिया होने के भी चांसेस होते हैं, सिकल सेल एनीमिया भी बोला जाता है इसको। एम्स वगैरह में ये डायग्राम बहुत बार आ चुका है बेटा। एंड कौन सा, अ, सब्सटीट्यूट होता है, तो glutamic acid is replaced by valine, ऐसा अपन बोल सकते हैं, ठीक है। तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे the glutamic acid is replaced by valine in case of sickle cell, ठीक है। तो देखिए बेटा यहाँ पे क्लियर कट बोला है, it is replaced by valine on the sixth portion of beta globin chain of haemoglobin molecule, ठीक है। And G A G to G U G convert हो जाता है, मतलब, अ, सारी चीज़ें यहाँ पे गड़बड़ होने वाली है। तो ये म्यूटेंट वैरायटी है, तो बायकॉनकेव नेचर जो होता है वो हट जाता है, ठीक है। चलिए, तो क्रोमोसोम, अ, जो ये सिकल सेल एनीमिया है बेटा, ये क्रोमोसोम नंबर 11 की बीमारी है एंड ये ऑटोसोमल रेसेसिव बीमारी है। मैंने बोला ना कि अगर ये 1 से लेके 22 क्रोमोसोम तक रहेगा तो वो क्या हो जाएगा, ऑटोसोमल बीमारी। तो ये एक्स क्रोमोसोम की बीमारी नहीं, ये ऑटोसोमल है एंड रेसेसिव फॉर्म में है, मतलब ये रेसेसिव फॉर्म में एग्रीवेट हो जाती है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये हो गया नॉर्मल फॉर्म, ये हो गया कैरियर फॉर्म, ठीक है बेटा, ठीक है, ये हो गया कैरियर, एंड ये वाली जो है ये है सिकल सेल, मतलब A A small A small A रहेगा, रिसेसिव फॉर्म में वो एक्टिवेट होता है, ठीक है। चलिए।
इसके बाद आता है बेटा फिनिल कीटोन यूरिया के ऊपर। तो फिनिल कीटोन यूरिया के बारे में एक बात याद रख लीजिए कि जो फिनिल कीटोन यूरिया है that is a autosomal recessive trait, autosomal recessive trait है। एंड इसमें होता क्या है बेटा कि एक एंजाइम नहीं बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एंजाइम नहीं बनता है फिनिल एनालिन हाइड्रोक्सिलेज, एंड ये फिनिल एनालिन हाइड्रोक्सिलेज बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है conversion of phenyl alanine to tyrosine. And ये टायरोसिन, अ, जो अमाइनो एसिड है बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बेटा कि अगर ये टायरोसिन एंजाइम नहीं बना तो दो प्रॉब्लम होती है बेटा। एक तो इसमें हेयर लॉस होता है, स्किन पिगमेंटेशन हो जाता है एंड ब्रेन डैमेज होने लगता है। मतलब तीन चीज़ें होती है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है बेटा, accumulation of this results in, ठीक है। तो आपको पता है ये टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं होता है, तो, अ, फिनिल एलानिन का कन्वर्शन हो जाता है बेटा फिनिल पायरुविक एसिड में, फिनिल पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। और ये अगर बॉडी में बहुत ज़्यादा बनने लगे तो फिर प्रॉब्लम होती है। क्या होता है कि इसमें मेंटल रिटार्डेशन होता है बेटा, इसके अलावा किडनी पे भी इफेक्ट आता है, स्किन पिगमेंटेशन होता है, हेयर लॉस होता है बेटा। तो ये जो होता है फिनिल कीटोन यूरिया, ये क्रोमोसोम नंबर 12 की प्रॉब्लम होती है बेटा। क्रोमोसोम नंबर 12 में अगर कुछ प्रॉब्लम हो गया, पॉइंट म्यूटेशन हो गया, तो जिसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि एक एंजाइम नहीं, नहीं बनेगा जिसका नाम है फिनिल एनालिन हाइड्रोक्सिलेज, एंड ये एंजाइम नहीं बना तो फिनिल, अ, जो आपका ये होता है बेटा, अ, फिनिल एनालिन, उसका कन्वर्शन नहीं होता है इनटू टायरोसिन, एंड टायरोसिन नहीं बना तो उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। तो मैंने आप जब भी बताया बेटा phenyl aniline is an example of pleiotropy, one gene controlling many characters, है ना बेटा, मैंने बताया था जब भी आपको। चलिए इसके बाद आपको पता है बेटा कि अपन खत्म कर चुके हैं फिनिल कीटोन यूरिया। इसके अलावा एक और बीमारी है बेटा जिसका नाम है थैलेसीमिया। तो थैलेसीमिया को भी देख लेते हैं, आपको पेज नंबर 91 में मिल जाएगा। कुछ भी नहीं है, बहुत इजी चीज़ है बेटा। फि-, अ, थैलेसीमिया भी क्या होती है बेटा, ये ऑटोसोमल रिसेसिव बीमारी है। इसका जो बीमारी होती है वो दो जगह पे होती है। ये किस तरह की होती है, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि इसके दो टाइप होते हैं, एक अल्फा होता है थैलेसीमिया, एक बीटा थैलेसीमिया। अल्फा थैलेसीमिया में क्रोमोसोम नंबर 16 इफेक्ट होता है एंड बीटा थैलेसीमिया में क्रोमोसोम नंबर 11, ठीक है। ये जो अल्फा थैलेसीमिया होता है बेटा, इसमें, अ, दो जीन्स होते हैं जिनका नाम है H B A one gene and H B A two gene, ठीक है। तो ये दो जी-, जीन इफेक्ट होते हैं एंड बीटा थैलेसीमिया में H B B gene effect होता है, तो इसकी वजह से ही प्रॉब्लम चालू हो जाते हैं बेटा, ठीक है। तो इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि ये क्वांटिटेटिव डिफेक्ट होता है बेटा, ठीक है। सिकल सेल एनीमिया जो होता है वो क्वालिटी में इफेक्ट होता है बेटा, एंड ये जो है वो क्वांटिटी में होता है। मतलब यहाँ पे आप ऐसे बोल सकते हो कि ये जो अल्फा एंड बीटा चेन होती है ना, इनमें प्रोडक्शन कम हो जाता है, तो हीमोग्लोबिन की बड़ी कमी हो जाती है इनमें बेटा, ठीक है। तो इसको अपन याद रखेंगे, ठीक है, बहुत ईजी चीज़ है, ठीक है, कि थैलेसीमिया ये क्रोमोजो ऑटोसोमल रेसेसिव बीमारी है, ये क्रोमोसोम नंबर 16 एंड 11 में गड़बड़ी की वजह से होता है। क्रोमोसोम 16 में अगर गड़बड़ी होगी तो अल्फा थैलेसीमिया होगा, एंड इसके लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है बेटा H B A one, H B A two होते हैं। बीटा थैलेसीमिया जो होता है वो क्रोमोसोम नंबर 11 में होता है बेटा, and H B B gene इसमें इफेक्ट होता है, ठीक है। एंड बहुत खतरनाक बीमारी है बेटा ये, ठीक है। और ये याद रखेंगे कि इसमें क्वांटिटी इफेक्ट होती है, alpha and beta globin chain बनते हैं, अफेक्ट हो जाते हैं, and production of alpha chain affect हो जाता है, ठीक है। एंड बीटा थैलेसीमिया में बीटा चेन नहीं बनती है बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट चीज जो आता है बेटा, अ, मैंने आपको बताया था क्रोमोसोमल बीमारियां, तो ठीक है, मैंने आपको एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ कि जेनेटिकल डिसऑर्डर जो है वो दो तरह के होते हैं, एक होता है मेंडेलियन डिसऑर्डर, एक होता है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। मेंडेलियन डिसऑर्डर में क्रोमोसोम के एक पॉइंट म्यूटेशन में चेंज होता है, बाकी क्रोमोसोम सेम रहते हैं, लेकिन क्रोमोसोमल डिसऑर्डर में एक क्रोमोसोम ऐड या सब्सट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं बेटा, क्रोमोसोमल बीमारियां। अब इसमें मेनली दो टाइप होता है बेटा, एक होता है एन्यूप्लॉइडी एंड दूसरा होता है यूप्लॉइडी, ठीक है। तो एन्यूप्लॉइडी में आप ऐसे बोल सकते हो हाइपरप्लॉइडी भी हो सकता है एंड हाइपोप्लॉइडी भी हो सकता है, हाइपरप्लॉइडी या हाइपोप्लॉइडी, ठीक है। एन्यूप्लॉइडी में मतलब जैसे मैं बोल रहा हूँ कि एक क्रोमोसोम कम हो गया, जैसे कि टर्नर सिंड्रोम है तो 44 प्लस एक्स ओ हो गया तो इसको बोलते हैं Turner syndrome. 44 plus X X Y हो गया तो ये होता है बेटा क्लिनफिल्टर सिंड्रोम। ये मतलब ये हो गया हाइपर एन्यूप्लॉइडी, ये हो गया हाइपर हाइपो एन्यूप्लॉइडी, ठीक है बेटा। तो क्रोमोसोम नंबर ऐड होना या सब्सट्रैक्ट होना, इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, क्रोमोसोमल बीमारियां बोलते हैं। एन्यूप्लॉइडी मतलब फ्यू क्रोमोसोम्स ऐड होना, ऐड या सब्सट्रैक्ट होना बेटा, एंड पूरा का पूरा सेट, पूरा का पूरा सेट अगर ऐड हो गया या सब्सट्रैक्ट हो गया तो उसको अपन बोलते हैं बेटा यूप्लॉइडी। क्या बोलते हैं इसको, यूप्लॉइडी, या आप इसको पॉलीप्लॉइडी भी बोल सकते हैं, ठीक है, यूप्लॉइडी या पॉलीप्लॉइडी भी बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब पूरा का पूरा क्रोमोसोम का सेट ऐड हो जाना, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि 23, ठीक है, जैसे मैं बोल रहा हूँ ना 46 क्रोमोसोम्स तो है, प्लस इसमें 23 क्रोमोसोम्स ऐड हो गए, और मतलब पूरा का पूरा एक सेट ऑफ क्रोमोसोम्स ऐड हो गया ना बेटा, तो इसको अपन बोलते हैं पॉलीप्लॉइडी, या इसको आप ऐसे बोल सकते हो कि इसको अपन क्या बोलेंगे और एन यूप्लॉइडी भी बोलेंगे। क्या बोलेंगे, यूप्लॉइडी या एन्यूप्लॉइडी, मतलब होल सेट अगर है जो होता है, मतलब ये कितने हो गए बेटा, आप ऐसे बोल सकते हो ये हो गए 90 यस, सिक्सटी नाइन क्रोमोसोम हो गए उसके बॉडी के अंदर, और पॉलीप्लॉइडी या यूप्लॉइडी के केस में, है ना। देखिए बेटा, तो जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये जो क्रोमोसोम है ये दो है, ये भी दो है, ये भी दो है, ये भी दो है, कंटिन्यूसली अगर आप देख पा रहे हैं तो पूरे क्रोमोसोम दो है एक्सेप्ट फॉर this 21। तो आपको अगर ध्यान से दिख रहा है तो ध्यान से इसको देखने की कोशिश कीजिए, आपको दिखाई देगा कि ये जो क्रोमोसोम नंबर 21 है यहाँ पे एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ चुका है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं बेटा ट्राइसोमी 21। डाउन सिंड्रोम को क्या बोलते हैं? ट्राइसोमी 21। अब पेशेंट को क्या क्या दिखाई देता है? ब्रॉड फ्लैट फेस दिखाई देता है, बिग रिंकल्ड टंग, ठीक है, पाम में क्रीज आ जाते हैं। मगर अगर आप इसका पाम वगैरह देखोगे ना, ये पाम वाला हाथ वाला लकीरें, तो इसी डोमिनेंट क्रीज दिखाई देती है, ठीक है बेटा। Loops in the finger tips, ठीक है, फ्लैट बैक हेड, ठीक है बेटा, कंजेनाइटल हार्ट डिजीज भी हो सकती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें सिम्टम्स है बेटा डाउन सिंड्रोम का, ठीक है। ठीक है बेटा, तो पूरा का पूरा सेट अगर ऐड हो जाए तो उसको अपन क्या बोलते हैं? पॉलीप्लॉइडी बोलते हैं, या आप इसको यूप्लॉइडी भी बोल सकते हैं, सेट ऑफ क्रोमोसोम। अब इसके बहुत सारे एग्जांपल दिए हैं बेटा, कि जैसे बोल रहा हूँ कि एक सिंगल क्रोमोसोम ऐड या सब्सट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, तो इसको अपन ट्राइसोमी या मोनोसोमी भी बोल सकते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ट्राइसोमी क्या होगा, जैसे ट्राइसोमी 21 होता है, मतलब पूरे सेट ऑफ क्रोमोसोम बराबर है, लेकिन क्रोमोसोम नंबर 21 में एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ गया, ट्राइसोमी होगी, तो ट्राइसोमी 21 होता है। या ट्राइसोमी 18 भी होता है बेटा, 18 ट्राइसोमी भी होता है। 18 ट्राइसोमी को बोलता है बेटा एडवर्ड सिंड्रोम, एडवर्ड सिंड्रोम मतलब क्रोमोसोम 18 में एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाए बेटा, ठीक है। फिर टर्नर सिंड्रोम होता है बेटा, टर्नर सिंड्रोम मतलब XO, 44 plus XO, मतलब इसको आप बोल सकते हो ये टर्नर सिंड्रोम है, ये मोनोसोमी का एग्जांपल है। And Klinefelter syndrome X X Y, forty four plus X X Y, तो ये हो गया ट्राइसोमी का एग्जाम्पल, ठीक है। सेक्स लिंक ट्राइसोमी आप बोल सकते हो। अगर क्रोमोसोम नंबर तेरह, क्रोमोसोम नंबर तेरह पे ट्राइसोमी हो रही है तो उसको अपन बोलते हैं पटाउस सिंड्रोम। क्या बोलते हैं उसको? पटाउस सिंड्रोम। क्या बोलते हैं बेटा? पटाउस सिंड्रोम बोलते हैं, ठीक है बेटा। इसमें cleft lip and deformed ear दिखाई देता है ट्राइसोमी 13 में, ठीक है। तो ये थोड़े एक्स्ट्रा पॉइंट्स है, इसको अपन देख लेते हैं बेटा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद आता है बेटा डाउन सिंड्रोम के ऊपर कभी भी क्वेश्चन आता है बेटा तो दिखाई दे रहा है आपको कि इसको डिस्कवर करने वाले साइंटिस्ट थे लैंगडन डाउन 1866 पे, एंड इसमें बोला गया है कि ट्राइसोमी 21 ही उसका अल्टरनेट नाम है, क्योंकि क्रोमोसोम नंबर 21 पे एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है बेटा, ठीक है। इसके अलावा फिर आप देख पा रहे हैं कि इसके जो पाम है वो क्रीज्ड वाले होते हैं, राउंडेड फेस होता है, चेहरा ऐसा गोल गोल दिखाई देता है, फरोड टंग होती है बेटा, पार्शियली ओपन माउथ होता है, ठीक है, psychomotor and mental development retarded होता है, ठीक है। इसको आप देख लीजिए, इसमें से क्वेश्चन आता है फॉर श्योर, ठीक है। इसके बाद इसमें से क्वेश्चन आ चुका है क्लिनफिल्टर सिंड्रोम में, क्रोमोसोम नंबर, अम, राइट, ये जो है बेटा NEET2019 में ही ये इस, इसके ऊपर पूछा जा चुका है, ठीक है। तो देखिए क्लिनफिल्टर सिंड्रोम में क्या होता है कि एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ चुका है, ठीक है, ड्यू टू नॉन, अ, डिसजंक्शन, ठीक है, नॉन डिसजंक्शन की वजह से भी हो सकता है, तो क्रोमोसोम नंबर 47 हो जाता है। इसमें डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट हो जाता है, मतलब मेल्स में ब्रेस्ट डेवलप चालू हो जाती है बेटा, मेल्स में क्या हो जाता है, गायनेकोमेस्टिया हो जाता है बेटा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है। अच्छा मुझे एक बात बताइए कि इसमें मैस्कुलाइन कैरेक्टर्स रहेंगे क्या बाकी? ओवरऑल मैस्कुलाइन डेवलपमेंट रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें वाई क्रोमोसोम आया है ना, वाई क्रोमोसोम की वजह से उसके मैस्कुलाइन कैरेक्टर्स रहेंगे, लेकिन एक्स्ट्रा चीज़ जो है उसके अंदर, अ, ब्रेस्ट का डेवलपमेंट हो जाएगा। इसको क्या बोलते हैं बेटा, गायनेकोमेस्टिया बोलते हैं। एंड लास्ट जो है बेटा टर्नर सिंड्रोम, मैं बोल रहा हूँ कि 44 क्रोमोसोम प्लस एक्स ओ आ गया, ठीक है। कैसे आता है ये एक्स ओ, जैसे मैं बोल रहा हूँ बेटा कि मैं बोल रहा हूँ कि ये है एक्स एंड वाई, चलिए इसको लेते हैं, अ, एक्स एंड एक्स लेते हैं, ठीक है। अब ये हो गया, अ, ये हो गया एक्स, इधर आइडियली इधर भी एक्स एक्स जाना चाहिए, लेकिन दोनों एक्स एक ही तरफ चले गए, ठीक है। तो ये ज़ीरो हो गया, नल्ला हो गया। अब ये वाला अगर किसी, अ, फीमेल के साथ ये करेगा, तो फॉर एग्जांपल फीमेल के साथ सेक्स किया या कुछ हो गया, तो ये एक्सो हो गया। अब ये इंडिविजुअल क्या बन गया, 44 प्लस एक्सओ हो गया, तो ये हो गया टर्नर सिंड्रोम। अगर ये वाला स्पर्म या ये वाली ओवम ने फर्टिलाइज किया एक्स किसी स्पर्म के साथ, तो एक्स एक्स वाई हो जाए, ये हो गया Klinefelter syndrome X X Y, and ये जो है एक्सओ, ये हो गया टर्नर सिंड्रोम। तो बहुत ईजी है बेटा ये चीज़, ठीक है। चलिए तो इतना समझ गए अपन।